तो जैसा कि आप देख सकते हो आज हम डिसकस करने वाले हैं दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबिल दो अजार 23 में आए हुए सभी बायलोजी के क्वेस्टन्स तो यह वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि आपको पता भी होगा कि बायलोजी के बहुत सारे क्वेस्ट से इस बार पूछे गए हैं तो इस वीडियो को लास्ट सक जरूर देखना क्योंकि बहुत सारी टॉपिक्स बहुत सारे कंसेप्स ऐसे होंगे जो आपको प्रॉपर क्लियर हो जाएंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहला क्वेस्टन है विच पार्ट कि अप्रॉड का वो पार्ट जो अनुज रह जाता है जो डाइजएस भी नहीं होता जो जो अनुज नहीं हो पाता अनुज फूड उस से हम इफएकेट करते हैं तैस अप्रॉपर बोज़ग्स which of the following is the correct match between column A and column B तो चलिए match करना है सबसे पहले है producer यानि उत्पादक normally producer की category में आते हैं आपके हरे पौधे क्योंकि वो produce करते हैं वो उत्पादन करते हैं खाने का तो first का आ गया है आपका B second है primary consumer जो हरे पौधों को खाते हैं normally जैसे rabbit आ गया तो first का B है second का A है तो ये option से option D में है third का हो गया D जैसे की secondary consumer जो हर भी वोर्स शाकाहरी लोगों को खाते हैं जैसे fox और decomposer हो गया आपके bacteria चलिए इन में से बताना है crop land ecosystem यानि की शस्य भूमी जहांपे हम crop उगाते हैं उस पारिस्थिति की तंत्र के बारे में आपको दो statement दे रखी हैं सबसे पहले ये एक मानव निर्मित man-made ecosystem है बिल्कुल ठीक है क्योंकि crops हम खुद उगाते हैं दूसरा जहां हम खुद कोई चीज शुरू करते हैं वहां आपको variety नहीं मिलेगी तो वहां पे बहुत कम genetic diversity बहुत कम अरुवांशिक विवित्ता पाई जाती है इतने सारे अलग-अलग type के organisms आपको नहीं मिलते जीव जन्तु नहीं मिलते तो दोनो statement जो हैं वो बिल्कुल ठीक है जिल्ली प्रोटीन और लिपिद और उनकी गती शीलता पर मौझूद आकडो की व्याख्या के लिए सिंगर और निकोलसन ने एक मौडल दिया था तरल मोजाइक मौडल यानि की फ्लूड मोजाइक मौडल वो कब accept किया गया था वो accept किया गया था 1972 में किसका मौडल था वो? वो मौडल था सिंगर और निकोलसन का याद रखेंगे किस चीज के फ्लूड मोजाइक मौडल था? सिंगर और निकोलसन का था कब था 1972 में Autotrophs can fix सब पोशी किसका इस्थिरी करन करते हैं? देखो ये सब गैस है सब कोशी यानि हरे पोधे कौन सी गैस लेते हैं? Carbon Dioxide तो किसका इस्थिरी करन करेंगे? मतलब किसको बैलेंस करने की कोशिश करेंगे? Carbon Dioxide को Rafflesia Arnoldi is famous because जो Rafflesia का पोधा होता है आपने सुना होगा सबसे बड़ा पोधा है पूरे दुनिया में पूरे पोधे जगत में सबसे बड़ा पोधा होता है सबसे बड़ा फूल इसी पोधे का होता है तो it has the largest flower in the plant kingdom Which syndrome causes a fatty hump between the shoulders? किस बिमारी में? कंदों के बीच एक मोटा कूबर एक गोल सहरा हो जाता है और तुचा के उपर पिंक या परपल stretch marks खिचाव के निशान हो जाते है तो इस बिमारी को क्या बोला जाता है? इस बिमारी को बोला जाता है Cushing syndrome Sunlight is the main source सब को पता होगा Vitamin D सबसे main source का main source sunlight है Which of the following correctly describes chemotherapy आपने सुना होगा Cancer के इलाज के लिए chemotherapy होती है तो basically chemotherapy क्या है जब आप chemicals का इस्तमाल करते हो अपने इलाज के लिए ठीक है? Drugs का नहीं, proper chemicals का तो उसे chemotherapy बोलते हैं Use of chemicals for therapeutic purpose उप्चार के सिकित सी है प्रयोजनों के लिए रसायनों का उप्यूंग Who among the following introduced binomial nomenclature of biological classification किसने जैविक वर्गी करन की दुई नाम नमावली के शुरूरात की यानि किसने जो biology में जीव जनतु हैं उनको नाम देना शुरूर किया तो वो थे linear Milk is a good source of Milk किस किसका एक बहुत अच्छा सोर्स है Calcium, Phosphorus और Protein इनका बहुत अच्छा सोर्स है Calcium और Phosphorus तो आप देखते ही टिक कर देना और Calcium और Phosphorus दोनों किसी और में नहीं है इन में से बताईए कौन सा Cell Cycle के बारे में Not Correct, गलत कौन सा है तो पहली बार तो मैं आपको बता दू Cell Cycle होती कैसे है Sequence होता है G1 जिसमें Cell बड़ा होता है उसके बाद S इसमें आपका जो DNA है वो अपने आपको कौपी करता है आपने वो देखा है ना Amoeba के अंदर कि Nucleus खिचेगा, दो हिस्सों में तूट जाएगा फिर Cytoplasm खिचेगा दो हिस्सों में तूट जाएगा सेम वो है, बस उसको चार अलग-अलग Alphabet में नाम दे दिया सबसे पहले है G1 जिसमें Cell में Growth होगी उसके बाद है S जिसमें DNA कॉपी करेगा फिर G2 Cell Mitosis के लिए Prepare करेगा Mitosis का मतलब Cell विभाजित होने की तयारी करेगा Divide करने की तयारी करेगा और Last है M Cell Divide हो जाएगा यानि Cytoplasm दो हिस्सों में तूट जाएगा तो अब आपको बताना है कौन सा गलत है DNA आपने आपको कॉपी करता है S cycle में ये ठीक है G2 में Face Cell प्रिपेर करता है Divide के लिए M जो है वो Miosis Process है ये ही Incorrect है बताईए इनमें से किसमे Eukaryotic Cell यानि की Eukaryotic कोशिका नहीं मिलती जो नई कोशिका है वो नहीं मिलती Monra आपको मैं बता दू Monra जो है वो Kingdom है Plant Animals में जानवरों में जिनमें केवल Bacteria पाए जाते हैं तो इनमें कोई भी नए तरीके का जो Cell है वो नहीं मिलेगा Ocean के अंदर कितनी तापमान की पढ़ते होती हैं तीन पढ़ते होती हैं एक Surface Layer एक Deep Ocean Layer बिलकुल अंदर की और एक Thermocline Layer जिसको Middle Layer भी बोलते हैं तीन लेयर होती हैं ध्यान रखना तापमान की इनमें से बताईए Oral Cancer मुख Cancer का मेन कारण क्या है टबैको यानि तमबाको 5 Kingdom Classification जितने भी Living Organisms हैं जितने भी उनका 5 Kingdom में Classification किया था किसने पहले तो वो 5 Kingdom कौन कौन से हैं Monara Protista Panjai Plante और Animalia ये 5 Kingdom में सभी जीव जनतों को बाटा था किसने विटेकर और ये बहुत famous classification हुआ था मैं आपको यह बता दू बहुत important है तो RH विटेकर विच थर्मोस्चेबल एंजाइम कौन सा ऐसा एंजाइम है जो थर्मोस्चेबल है गर्मी से वो खराव नहीं होता जो स्वीट पटाटो यानी जो शकरकंध होती है जब वो आप उसको पकाते हो तो उसके पानी उसमें जो चार्च है उसको हाइड्रोलाइस करने का काम करता है उसको क्या करने का काम करता है जल अप घटित करता है तो वो कौन सा इसके अंदर एंजाइम है तो मैं बता दू वो होता है बीटा एमाइलेस बीटा एमाइलेस को गरम भी करोगे तो वो नहीं टूटता वो thermo-stable है Which of the following is not generally used in milk adaptation? दूद में मिलावट के लिए किसका उपयोग नहीं किया जाता? दूद में मिलावट करोगे उस चीज़े जो सफेध रंग की ही होगी यूरिया है, सफेध रंग का होता है स्चार्च है सफेध रंग का होता है स्चार्च जो बुरादा होता है लकड़ी का वो सफेध रंग का नहीं होता तो आप इससे उसके अंदर मिलावट नहीं कर सकते है What are the paired organisms of balance commonly found in aquatic invertebrates? देखो मतलब क्या है? Balance, यानि संतुलन के लिए जैसे हमारी body में जो संतुलन होता है दिमाग में medulla करता है दिमाग में एक हिस्ता होता है medulla तो medulla हमारे balance को maintain करता है ऐसे ही पानी में रहने वाले जो invertebrates होते हैं यानि अकशेरू की होते हैं उनमें balance के लिए एक ऐसा आप कह सकते हो कि organ है एक ऐसा अंग है जो आप कह सकते हो जिसके अंदर ना fluid filled vesicles पाई जाती है यानि की द्रव से भरी पुटी का पाई जाती है बहुत छोटे छोटे ऐसे organs होते हैं जो मिलेंगे octopus वगरा में आपको मिलेंगे ये और ये दिखते भी नहीं है लेकिन ये balance जो हैं पूरे जानवर का balance ये ही control करते हैं तो ये होते हैं stetocyst बताईए इन में से कौन सा animal cell में जन्तु कोशिकाओं में नहीं पाया जाता endoplasmic reticulum यानि अंतरद्रव्य जालिका golgi complex, mitochondria और plastid तो इन में से जानवरों में plastid नहीं पाया जाता क्योंकि plastid photosynthesis यानि की प्रकास sensation में मदद करता है चलिए vitamin A के बारे में बताना है कौन सी statement बिलकुल सही है सबसे पहला beta carotene is a precursor to vitamin A यानि vitamin A जब बनता है उससे just पहला step होता है कि पहले beta carotene बनेगा फिर उससे vitamin A बनेगा तो ये इतना deep में नहीं पढ़ना बट आ गया है तो इतना समझ लो vitamin A बनने से पहले beta carotene ही बनता है ये बिलकुल ठीक है लीफी ग्रीन vegetables and yellow fruits are good sources of vitamin A पीले फल और पत्तेदार हरी सबजिया vitamin A के अच्छे स्त्रोत रहें ये भी बिलकुल ठीक है तो both statements are correct the process of browning of sugar used extensively in cooking for the resulting sweet nutty flair and brown color is called जिसमें वो process जिसमें चीनी का भूरे रंग में आप उसको बदलते हो और उस पूरी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है उसको कहा जाता है caramelization आपने बोल आपने सुना भी होगा न caramel flavor में क्या caramel brown color का होता है तो चीनी से ही caramel बनता है maintenance functions of a living organism is a dash process जब कोई जीव जन्तु के जो function वो perform कर रहा है उनकी maintenance कैसी प्रक्रिया है यह continuous प्रक्रिया है आपको लगतार अनवरत करनी पड़ेगी which species of arthropods, arthropods कौन से होते हैं? जिनके jointed legs होते हैं, जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं जैसे की cockroach, butterfly यह बहुत prawns यह सब इसके अनदनाएंगे जिसकी shape horse, shoe shape होती है जो घोड़े की नाल होती है hard shell होता है और बाहर एक spin होती है जो उसकी tail का काम करती है ऐसा दिखने वाला organism होता है, उसका क्या नाम है तो उसका नाम है lemulus, आप एक बार google बेभी देख लेना, आपको picture से याद हो जाएगा lemulus की shape का होता है which of the following is the most dominant flora of the plant kingdom? जो यह पादब जगत है, इसके सबसे जादा मिलने वाली बनसपती कौन सी है? जिन में फल आते हैं और फल लगने वाले पोदों को बोलते हैं, एंजियो स्पर्म, ध्यान रखना, तो एंजियो स्पर्म करेक्ट आंसर है, इसी के साथ एंजियो स्पर्म में बीज आते हैं, वो भी फलों के अंदर, ध्यान रखिएगा जिन को ध्यान रखना, हमारे ब्लड से, हमारे सेल से, उसके अंदर के कॉंपोनेंट्स, अंदर के जो अंग है, वो निकालने अगर आपको, तो प्रोसेस होते हैं, गोल-गोल घुमाते हैं, और गोल घुमाने को बोलते हैं, सेंट्रिफ्यूगेशन, जो वाशिंग में भी लेकिन क्योंकि हमें बहुत डीपर लेवल पर करना है, तो हम अल्ट्रा सेंट्रिफ्यूगेशन करेंगे, तो अल्ट्रा सेंट्रिफ्यूगेशन, जुरूत अपके इंदरी करेंगे इस लिए दिया जाता है, हम देते हैं प्रेगनेंसी में विमन को बोलते हैं, इस लिए दिया जाता है हम देते हैं प्रेगनेंसी में विमन को फॉलिक एसिट, तो फॉलेट है जो की विटामिन बी की प्राकर्तिक फॉर्म है How many layers of structures consist of the cell envelope, cell envelope में यानि जो cell होता है, उसके बाहर से कितनी परत होती है तो मैं आपको बता दूँ, cell के बाहर टोटल तीन परते होती हैं, एक outer layer, एक inner layer ये जिसको साइटोफलास्मिक लेइर भी बोलते हैं और बीच वाली जो layer होती है, वो होती है आपकी peptido glycan तो तीन परते होती है, ना मैस सच इतना important नहीं है, बढ़ याद रखेंगे, cell के envelope में टोटल तीन layer पाई जाती है नेक्स्ट क्वेश्टिन के और चलते हैं पादब कोशिकाओं में रसधानिया होती है, तो वो cell का कितना पर्टिशत भाग घेर सकती है लगबग 90 पर्टिशत तक का भाग, cell में कोशिका में रसधानिया घेर सकती है इन में से कौन सी statement बिलकुल गलत है, दंत स्वास्थे से संबंदित सबसे पहला, जो मुँ के अंदर बेक्टीरिया होते हैं, वो जो भी sugar, शरकरा या कुछ भी खादेकन जो food particles आपके मुँ में हैं, उनको सडाते हैं और acid बनाते हैं, बिलकुल ठीक दूसरा, हमारे मुँ का pH अगर 5.5 से कम हो जाए, तो दाथ सडने शुरू हो जाएंगे, बिलकुल ठीक है truth enamel, जो हमारा ये दाथ का enamel होता है, ये calcium hypo phosphate का बना होता है calcium phosphate, जिसको आप कह सकते हो, calcium hydroxy appetite, hardest substance है, ये भी बिलकुल ठीक है toothpaste, acidic होता है, गलत, ये मैं पढ़ा भी चुकी हूँ, toothpaste होता है basic nature में अभी तो जो acid बनता है, वो उसको neutralize, उसको उदासी नहीं करन करता है तो D option मिलकुल गलत है In food processing, खाध्या प्रसंस करन में, जब कौन सा ऐसा constituent है, जो maze plants है, मक्की के पोधे से हमको मिलता है और उसको हम पानी या juice में, या उसको उबाल के हम filling बनाते हैं अंदर डालने के लिए मक्की के पोधे से क्या मिलेगा, या तो मक्की के दाने या मक्की का आटा, दानों से आप आटा निगालोगे तो gelatin, corn starch, elgin और acacia, corn starch यानि की मक्की का आटा इन में से कौन सा अजैविक के बारे में दावा गलत है यानि ये जीवित घटक है, ये बिलकुल गलत स्टेटमेंट है which of the following is a major inorganic source of food, इन में से कौन सा एक inorganic source है खाने का vegetables में carbon होता है, जिसमें carbon होगा वो organic source है, carbonic पदाट है grain, अनाज, उन में carbon होता है, meat, meat समझो, mass patient, जो आपकी meat है हमारी body ले लो, carbon से मिलकर बनी है, water, water में carbon नहीं होता, तो water ही inorganic source है how many openings does the digestive system and fatty elements help, fatty elements में क्या होता है, बिलकुल flat वाले worms होते है, जो बिलकुल flat worms होते है, बिलकुल चप्टे हुए, जो कीडे होते हैं, वो आते हैं, और इन की body में केवल एक ही opening होती है, जो digestive, खाना खाएंगे, वहीं से खाएंगे, वहीं से खाएंगे, वहीं से निकालेंगे, तो single which of the following is not an amphibian animal, इन में से कौन सा एक उभाचर प्रानी नहीं है, यानि जो पानी के अंदर और जमीन दोनों पर रहता हो, वो है आपका tortoise, salamander जो है, यह एक तरीके की, आपके सकते हो, छिपकली की फ्रजाती है, या छिपकली की जैसी होती है, काफी लंबी पानी और जमीन दोनों पर रहती है, फ्रॉग, टोड, तीनों रहते हैं, दोनों जगाँ, टोड़ नहीं रहता, अंतर संबंद को क्या कहा जाता है, यह भी मैं बता चुकी हूँ, लिविंग कम्यूनिटी और हमारा रिलेशन्शिप, हमारे नॉन लिविंग एन्वार्मेंट के साथ, आसपास एन्वार्मेंट के साथ, उसको क्या बोलते हैं, आरिस्थिति की तंत्र, यानी, एकोलोजिकल नीशिप, वो यह पूछ रहे हैं आपसे, इन में से कौन सी तखनीक का उपयोग आप करोगे, जो सेल के अंदर अंगक होते हैं, कोशिकांग, जो सेल और्गनेल्स होते हैं, उनको देखने के लिए, उनकी रिफ्लेक्शन बनाने के लिए, उनकी इमेज बनाने के लिए, वो जो है, वो है, क्रम विक्षन इलेक्ट्रोन सुक्ष्मदर्शी, स्क्यानिंग इलेक्ट्रोन म Migroscope यह नजो फोड मेटिरियल का यह सब्सें फेले मैं बात करती हूं उस Charge की उस चाल्च का पता लगाने के लिए नहीं सबसे उसे बेस्ट बैक हो गया आक 2030 एक है फैस्ट का हो गया आपका प्लतकर्वाइब आफ कश होता है अक्राइन obstet तो fat का पता लगाने के लिए acrolin test किया जाता है third है आपका protein protein का जो test होता है वो होता है buret test protein का test होता है buret fat का होता है acrolin और halogenol-alkane salt होता है इसका test किया जाता है silver nitrate से तो आपका हो गया first का C second का A third का B fourth का D fourth का D एक में है option A next question की बात करते है which of the fuck चलिए अब हमें बताना है इनमें से correct statement कौन सी है सबसे पहले एक system जिसके अंदर biotic और abiotic दोनों component है GV और AGV है दोनों घटक है उसे पारिस्थितिती की तंत्र बोलते है बिल्कुल ठीक है जितने भी ecosystem के components होते है इंटर रिलेटिड आपस में एक दूसरे से संबंध होता है बिल्कुल ठीक है ज़स्ट अभी यही बोला था मैंने ecosystem always have clear boundaries जो पारित अंत्र होता है उसकी सीमाइस पर्च होती है G नहीं उसकी सीमाइस पर्च नहीं होती है अगर मैं बोल रही हूँ forest है forest वो कितना भी बड़ा हो सकता है और ऐसा नहीं होगा कि उसमें आपको सीमाइस अलग बिल्कुल क्लिरली दिखेंगी तो only one and two are correct चले तो अभी ही हम लोग बिल्कुल half पे पहुँच चुके हैं साथ का लिंक भी दे दिया है ताकि आप फ्री टेस्ट अटेंप्ट कर सकें साथ कि अगर आपको फांडेशन कोर्स चाहिए तो जनरल अवेर्नेस का कंप्लीट बाच अविलेबल है और भी अप्लिकेशन पर किसी के साथ सारे सब्जेक्स कवर करने है तो ऑफिसर बैच है आप लोग देख सकते हैं यूट्यूब की प्लेलिस्ट भी एक बाद चेक आउट कर लिजेगा चलिए नेक्स्ट कोशन के बाद करते हैं इन में से कौनसी स्टेट्मेंट करेक्ट है अल्दा एको सिस्टम सर कॉंसेंट इंसाइज जितने भी पारिस्थितिकी तंत्र होते हैं वो आकार में स्थिर होते हैं नहीं उनका आकार बढ़ता घटता रहता है गलत इन नेचर प्रकर्टी में केवल फूड चेन एक्जिस्ट करती है यानि कि खादे श्रिंकला मौजूद होती है लेकिन खादे जाल नहीं गलत खादे श्रिंकलाओ से ही खादे जाल बनता है फूड चेन से ही फूड वेब बनता है पिरमिड of energy is always inverted energy का पिरमिड हमेशा उल्टा होता है गलत, energy का पिरमिड सीधा होता है energy flow is unidirectional ये बिलकुल ठीक है जो energy जाती है वो वापस उस रस्ते नहीं आ सकती अगर किसी घास को rabbit ने खरगोश ने खा लिया तो खरगोश घास वाली energy को वापस घास में नहीं डाल सकता तो ये बिलकुल true है option D is correct what type of proteins reside within the bilayer membrane that surrounds cells and organelles and play an important role in the movement of molecules across them and the transmission of energy and signals किस प्रकार के protein दुई परत जिली के भीतर रहते हैं जो कोशिकाओ और कोशिकांग को परिभद करती है मतलब किस कौन से protein है जो दो layer के अंदर रहते हैं सबसे पहले तो यही सुन लो और साथ में cell को सबको surround करेंगे सबका घेरा बनाएंगे तो आपको protein के नाम बताने है जो membrane के अंदर रहते हैं जिली के अंदर रहते हैं और जब भी molecule अंदर से बाहर बाहर से अंदर जाएंगे उनके अंदर होते हुए जाएंगे तो आपके जो इसका correct answer है वो है integral membrane proteins यानि परिधिये नहीं परिधिये नहीं आएगा अखन जिली प्रोटीन जो जिली के अंदर होता है ठीक है तो यह होगे आपका correct answer next question की बात करते हैं बताइए इन में से कौन सा जरूरी है हेमोगलोबिन के निर्मान के लिए तो आपको मैं बतादू हेमोगलोबिन हमारे खून में क्या होता है iron तो iron की बहुत जरूरी होती है हेमोगलोबिन बनने के लिए the study of cell structure is called कोशी का समर्चना के अध्यन को क्या का जाता है कोशी का के अध्यन को ही cytology का जाता है तो यह ध्यान से समझ लिजेगा बहुत easy question था इन में से क्या चीज़ ट्रू नहीं है antioxidants को लेके देखो मैं पताती हूँ पहले antioxidants होते क्या है सबसे पहले जो हमारे cell के function है हमारा जो भी कोशी का कारे करता है अगर वो नहीं कर पा रहा कुछ damage हो रहा है तो एक तो antioxidant हमारे लिए बहुत जरूरी होते है उनको रोकता है दूसरा कहां से आता है जाधा तर fruit से plant से हम लोगों को यह मिलते है इसी के साथ aging process कम करते है मतलब हमारी जो age है वो जाधा नहीं show करते है कम show करते है हमें young दिखाते है repairing में help करते है तो चलिए पढ़ते है इट prevents damage of cellular functions यानि कोशी के कारों की मदद करता है मरमत में बिल्कुल ठीक है अनिमल प्रोड़क्ट्स आपको गलत ही बताना था यही गलत है plant products और fruits यह main source होते है antioxidants के वो इस दा ओनली living representative of the extremely ancient and diverse group पैनोप्स्रीडा commonly known as horse tails तो आपसे पूछना है केवल इकलौता जो अभी जिवित है पैनोप्स्रीडा में जो की horse tail के नाम से जाना जाता है वो कौन सा जानवर है या वो कौन सा आपका एक मात्र जिवित प्रतिनीदी है तो वो है आपका equisetum equisetum जो है वो एक मात्र आपका representative बचा है horse tail के अंदर हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा abundant mineral सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला वो कौन सा mineral है हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा calcium पाया जाता है क्योंकि हडियों में दात में वही मिलता है तो विच जीनस ड़स दा नीमाटोड पेरसाइट कॉल्ड हुक वाम बिलोंग विच यूजुली स्प्रेट स्ट्रू इनमें किस जीनस के अंदर आपका हुक वाम आएगा जो की जो सोयल होती है ना इन्फेक्टेट संक्रमित मिट्टी उससे फैलता है तो ये फैलता है आपका एंसाइकलोस्टोमा एंसाइकलोस्टोमा है जो की नीमा टोड की कैटिग्री के अंदर आता है नीमा टोड के अंदर आपके वाम्स आते हैं जो पेट वाले कीडे होते हैं राउंड वाम्स जो आते हैं सब नीमा टोड के अंदर आते हैं विच कॉमन लॉंग टम infection develops when bacteria in the mouth metabolize sugar to produce acid ये बहुत सही है question वो कौन सा दिर्ग कालिक संक्रमन बनलब लंबे समय के लिए संक्रमन होता है जब भी इंफेक्शन होगा लंबे टाइम के लिए होगा वो तब होता है जब काफी समय से जो आपके माउथ में ब्रक्टीरिया है वो शुगर जितनी भी शरकरा रह जाती है उसको वो एसिट में बदल देता है और आपके दाथ खराब होने शुड़ हो जाते हैं तो इससे जो लंबे समय तक रहने वाली बिमारी है वो कौन सी होती है वो होती है डेंटल केरीज next what are the common compounds in food that induce the growth or activity of beneficial gut microorganisms कौल्ट वो कौन से योगिक हैं जो लाबकारी सुक्षम जीवों की व्रधी कराते हैं जो microorganisms हमारे लिए बहुत ज़रूरी है उनकी व्रधी कराते हैं ऐसे chemical को क्या कहा जाता है यह chemical होते है prebiotic, prebiotic ऐसे chemical हैं जो हमारे शरीर में या जिस चीज में आप डालोगे, उसमें उन microorganism, उन सुक्ष में जीवियों की population बढ़ाएंगे, जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते हैं. इन में से कौन सा हॉर्मोन है, जो उनको लंबा करने में, उनकी ग्रोथ करने में मदद करता है, उनकी हाइट बढ़ाने में मदद करता है, तो वो होता है ओक्सिन ध्यान रखना, ओक्सिन हमेशा shade में रहना प्रीफर करता है, छाओ में रहना प्रीफर करता है, हमेशा ध्यान ecosystem which of the following are autotrophs ecosystem में सब कोशी कोन होते हैं आरे autotrophs तो कोन होते हैं green plants होते हैं ना simple green plants the condition when the environment becomes enriched with nutrients देखो and increasing the amount of plant and algae growth in estuaries and coastal waters is called यह बहुत important और क्यों है सुनो कई बर क्या होता है जब industries से waste जाता है nitrogen phosphorus potassium यह elements हमारे पानी में यह हमारे वातावरन में बहुत बढ़ जाते हैं और यह वह elements जो पौधों को चाहिए होते हैं तो बहुत जादा excessive growth हो जाती है पौधों की या algae शेवाल की पानी में मतलब पानी दिखता ही नहीं है proper उपर से अगर आप देखोगे तो से फारे पौधे दिखाई देंगे क्यों हामफुल है क्योंकि जो अंदर जीव जन्तु रहते हैं पानी के उन्हें oxygen नहीं मिलेगी वो मर जाएंगे तो इस process को क्या बोलते हैं इसको बोला जाता है eutrophication यानि की to portion ठीक है next question की बात करता है which of the following is not responsible for hypertension इन में से कौन सा hypertension की के लिए responsible नहीं है सबसे पहला अगर आप nicotyl ले रहे हो चाहे तो smoking आप क्या कहते हैं cigarette पी के तमभाग के माधियम से nicotyl ले रहे हो उसससे hypertension बढ़ती है consuming less salt ये बिलकुल ठीक है मैं आपको बता दूँ कि जब hypertension BP high हो जाए नमक हमें कम ही लेना चाहिए तो अगर आप नमक कम ले रहे हो तो उससे BP नहीं बढ़ेगा या उसससे hypertension नहीं होगी तो ये factor responsible नहीं है hypertension के लिए living under stress and worry अगर आप tension ले रहे हो तो भी hypertension होती है इन में से कौन सा सबसे common saccharide है saccharide बताओं क्या होता है saccharide आप समझ सकते हो sugar की ही different form है शरकरा मिठास की अलग-अलग form है सबसे ज़्यादा मिलने वाला saccharide होता है sucrose ध्यान रखना सबसे ज़्यादा मीठा जो saccharide है तो वो बोल रहे हैं जो peach juice puree में यानि कि जो आडू का जो रस होता है उसकी puree में पाया जाता है जिसमें लगबग 55-80% total sugar का जो content है वो वही उसी चीज से बनाए तो वो है आपका sucrose इन में से plastic के बारे में कौन सा कथन गलत है सबसे पहला leucoplast ये store करने का काम करते हैं जैसे starch oil देखो मैं आपको बताती हूँ plastics होते हैं तीन रंगे leucoplast का काम होता है खाने को अपने अंदर store करना chromoplast का काम होता है पौधो को या फूल को अलग-अलग रंग देना ताकि वो बहुत आकरशित लगे leucoplast का main काम होता है इन सब को store करना बिल्कुल ठीक leucoplast का कोई रंग नहीं होता colorless होता है ये भी ठीक है chromoplast photosynthesis के लिए responsible होते हैं ये incorrect है ये हैं सही कर लेना ये chloroplast जी आएगा यहाँ पे otherwise C तो गलत है ही plastics do not have their own DNA and ribosomes plastics के पास उनका लवक बोलते हैं हिंदी में उनका खुद का DNA और खुद के protein होते हैं तो यहाँ पे option COD दोनों गलत है chromoplast का काम photosynthesis नहीं होता वो chloroplast का होता है COD दोनों गलत है अगर यहाँ पर chromoplast के जगा chloroplast होता तो वो बिल्कुल ठीक था next question इन में से house fly यानि जो घर में मक्ही पाई जाती है उसका जैविक नाम क्या है biological name क्या है तो उसका नाम है मसका domestica टाइफाइड is caused by टाइफाइड किसके करण होता है bacteria के करण होता है याद रखेंगे beriberi is caused by the deficiency of बेरी-बेरी होता है vitamin B1 की कमी की वज़े से और vitamin B1 को हम बोलते है thiamine table sugar mostly contains water table sugar में chini जो होती है जो हम use करते है उसमें क्या होता है मैंना भी बताया है सबसे ज़्यदा सुक्रोज मिलता है सुक्रोज होता है उसके अंदर gorgonia ventalina is the scientific name of which salt water invertebrate gorgonia ventalina कौन से जीव का जो पानी में मिलता है खारे पानी में मिलता है उसका विज्यानिक नेम है तो आपको ये बताना है देखो एक तो जितने भी scientific name है अगर आप उनका नाम थोड़ा story से learn कर लोगे तो आपको कोई भी problem नहीं होगी तो ये नाम है common sea fan का ठीक है कैसे याद रखोगे gorgonia ventalina ये नाम है common sea fan का the term protozoa was coined by जो protozoa शब्द है उसकी रचना किसने की थी वो की थी gold fuzz ने सबसे पहले जो आपको बताया था कि इनको हम protozoa बोलेंगे ये term ये किसने बोला था gold fuzz से मैंने आपको इसी वीडियो में बताया bacteria किसके इकलोते member है monra और ये पांच जो चप की classification थी किसने दी थी वीटे कर ने दी थी RH वीटे कर who conceptualized the idea about animal ecology in 1927 इन में से पशू पारिस्थिति के बारे में सबसे पहले 1927 में किसने वीचार दिया था वो थे आपके Charles Elton जिनोंने पशू पारिस्थिति की animal ecology के बारे में सबसे पहले अपने thoughts रखे थे which of the following is the largest double membrane bound organelles इन में से सबसे बड़े होते हैं double membrane दो जिली से बंद रहते हैं जिसके अंदर cell की सारी ही सारी genetic information होती है सारी की सारी जितनी भी अनुवंशिक जानकारी होती है इसी के अंदर होती है किसके अंदर होती है nucleus केंद्रक के अंदर ध्यान रखेंगे नाभिक भी बोलते हैं इसको which of the following area pair of barrel shaped organs अच्छा barrel shaped के ओर्गन्स हैं ये ठीक है barrel क्याकार के अंगक हैं ये जो की animal cell के अंदर पाए जाते हैं जन्तु कोशिकाओं में पाए जाते हैं nucleus के पास केंद्रक के पास जो की जब cell divide होता है जब cell का विखंडन हो रहा होता है उस time पे mitotic spindle बनाते हैं basically shape देते हैं मैंने आपको सिर्फ एक organal है जिसके बारे में कुछ नहीं पढ़ाया था और ये बोला था कि जब भी cell reproduce करेगा cell divide करेगा आपने आपको विभाजित करेगा ये सिर्फ तब काम आते हैं और मैंने आपको डाइग्राम में भी कैसे बनाया था इनका डाइग्राम मैंने पर ऐसे भी नहीं बनाया था मैंने बस ऐसे ऐसे lines lines draw कर दी थी और ये lines अगर आप बिलकुल माइक्रोस्कोप से देखोगे तो spindle ये शेप दिखेगी जो आपके barrel की होती है जैसे आपके drum की होती है वैसे तो ये हैं आपके centrosomes तारक का है तारक का एक लौते ऐसी चीज़े हैं जो की आपके बहुत सारी शेप के होते हैं और आपका जब cell mitosis करता है तो orientation देते हैं चीक है एक सेकंड centrosomes नहीं थे centrioles थे centrosomes तो उनको बोल रहे थे हम गोलगी apparatus के जो गोले गोले थे ये उनको अगर individual कर दोगे तो centrosomes बोलोगे तो ये centrioles थे चले इन में से बताएं कौन जा बिलकुल करेक्ट है सबसे पहला white blood cell जो है body के अंदर जो श्वेत रख्ट की कोशी का है वो अपनी शेप बदल सकती है बिलकुल क्योंकि वो रेगुलर होते हैं उनकी कोई शेप fix नहीं होती सेम एमीबा की तरह की भी कोई शेप fix नहीं होती तो दोनों का अकार अन्यमित होता है बो थार करेक्ट चलिए अब आपको इनको मैच करना है सबसे पहले बात करते है प्रोड्यूसर की इन में से बताईए प्रोड्यूसर कौन है जो खाना बनाते है ग्रीन प्लांट्स तो फस्ट का हो गया B प्राइमरी कंज्यूमर कौन होंगे हर्भी वोर्स आनिमल्स शाका हारी वालों से शुरू हो रही है प्लांट्स या ग्रास यही दो बचती है क्योंकि ना तो इनसेक्ट आ सकता है ना सोईल आ सकता है और टॉप कार्निवोर तक जाती है टॉप कार्निवोर मतलब जो ऐसे जीव है जो मासाहारी को भी खा लेते है चलिए देखते हैं पहले पौदे आए पौदो को इनसेक्ट ने खाया इनसेक्ट को फिश ने खाया फिश को बर्ड ने खाया बर्ड को टाइगर ने खाया यह बिल्कुल ठीक है अगला है ग्रास ग्रास को खाया इनसेक्ट ने इंसेक्ट को खाया है स्नेक ने, स्नेक इंसेक्ट नहीं खाता है, स्नेक को इंसेक्ट मिलेंगे मिनी, स्नेक स्मॉल एनिमल्स को खाता है, तो option A is the correct answer, next question की बात करते हैं, चले दोनों को आपको मैच करना है, ये एडल्टरेंट है, जिनकी मिलावट की जाती है, किस में बचता है, चलो, detergent होता है, white color का, detergent की मिलावट की जाती है, milk में, तो third का भी हो गया, इसके इलावा, चलो, हमें argument seed का नहीं पता कोई बात नहीं, papaya seed, जो पपीते का बीच होता है, काले रंग का होता है, और black paper, काली, मिर्च भी काले रंग की होती है, तो first का हो गया, आप cell के धांचे का कौन सा हिस्सा होता है, जो rigid है, यानि बहुत द्रड है, लेकिन खोकली rods की form में होता है, और cell cycle में important role वो play करेगी, जब cell बनता है, बड़ा होता है, divide होता है, आगे reproduce करता है, divide होता है, तो उसमें, वो कौन सी है, जो rods की form में होती है, अगर animal cell है, तो centriol centriols भी microtubules की category में ही आती है, the deficiency of iodine causes, iodine की कमी से कौन से भिमारी होती है, गोईटर, इसके लावा, iodine अगर है, तो कौन सा होर्मोन बनता है, thyroxine hormone, which of the following was first introduced in bacterial cells, इन में से सबसे पहले, bacterial cell में, जिवानु कोशिका में, क्या चीज का introduction दिया गया, किसने दिया था, जोशुआ लीडरबर्ग ने, 1952 में, यानि, जिवानु की कोशिका में, बैक्टीरिया के सेल में, सबसे पहले, क्या चीज नोटिस की गई, वो था, plasmid, plasmid क बोलते हैं, तो plasmid बताया था, किसने बताया था, जोशुआ लीडरबर्ग ने, 1952 में, which part of our body is responsible for digestion, पाचन के लिए हमारी बोड़ी में, कौन सा अंग, उत्तरदाई होता है, gastric glands, पेट के जो glands होते हैं, वो, अमाश्य ग्रन्तिया, अगर एक कोशी का विभाजित नहीं हो रही है, लेकिन उसका nucleus काफी लंबा हो चुका है, तो उसको हम क्या बो, अच्छा, its nucleus is highly extended and elaborate nucleoprotein fibers, उस nucleus के अंदर, जो खिच चुका है, काफी लंबे-लंबे fiber होते हैं, जिसमें सारी information होती है, तंतु होते हैं, उनको क्या बोलते हैं उनको बोलते हैं, chromatin वैसे भी, nucleus के अंदर, kendra के अंदर, DNA और chromatin material ही होता है, यह मैं आखको पढ़ा भी चुकी हूँ, इनमें से cell यानि कोशी का के बारे में कौन सी चीज बिल्कुल ठीक है, cell is a functional unit of life, यह बिल्कुल ठीक है, यह क्रियात्म की काई होती है, हमारे शरीर की, cell membrane, flexible होती है, बहुत जादा, लचीली होती है, powerhouse, powerhouse किसको बोलते हैं, mitochondria को, bacterial cell contains cellulose, bacterial cell के अंदर, cell wall नहीं होती, जब कोशी का, जो दिवार है, वो ही नहीं है, तो cellulose किस से बनती है, cell wall किस से बनती है, cellulose से, जब cell wall ही नहीं है, तो cellulose का भी कोई काम नहीं होगा, Which of the following is known as the powerhouse of cell, cell का powerhouse किसे कहा जाता है, अभी जब जब आया था, cell का powerhouse कहा जाता है, mitochondria को, Which of the following statements about water resource is correct, इन में से पानी के संसाधन के बारे में, कौन सी statement बिलकुल correct है, पानी non-renewable, यानि गैर नभी करनी है, संसाधन है, बिलकुल गलत, पानी नभी करनी है, है, complete cycle है, पानी का वाश्पी करन होता है, वो वापस नीचे जमीन पर आता है, तो ये बिलकुल गलत है, water is a cyclic resource, ये चकरिक संसाधन है, बायोटिक रिसोर्स नहीं, इसमें कोई जीवन नहीं होता, ये अबायोटिक रिसोर्स है, अजैविक संसाधन है, पानी को दोनों कैटिगरी में रखते हैं, जैविक और अजैविक दोनों नहीं, ये भी गलत है, चलिए, ये बताना है, ये इसे किस तरीके से फैलती हैं, जैसे मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस कैसे फैलता है, सबसे पहलता है, मैं आपको ये बता दू, मेनिंजाइटिस फैलता है आपका, ड्रॉपलेट्स के माध्यम से, आपने छीका, आपकी जो मुह से ड्रॉप्स बाहर आई है, वो किसी और ने सास के तुरू अंदर लेली, तो meningitis फैलता है droplet infection से, एका है four, rabies, आपने देखा है ना कि कोई rabid से infected कोई जानवर अगर काट ले तो rabies हो जाता है, तो ये कैसे होगा अगर body में rabies का virus inject हो जाए किसी भी तरीके से, किसी जानवर के काटने से या किसी भी कारण से, तो rabies होत होता है, inoculation into skin, typhide होता है bacteria से और साथ में खाना या पानी ऐसा पीने से जो की गंदा हो, और tetanus होता है contact with the soil, तो one का है fourth, b का है one, c का है आपका second, तो option c is the correct answer, next question की बात करता है, इस regular growth of teeth is due to the deficiencies of vitamin, अगर दाथ टेड़े मेड़े हो रहे हैं, तो वो किस vitamin की कमी की वज़े से होता है, वो होता है vitamin D की कमी की वज़े से pesticide, insecticide, अगर पीड़क नाशक हैं, कीट नाशक हैं, इनका सबसे ज़दा use अगर हम कर रहे हैं, तो हमारे शरीर पे बहुत गंदा प्रभाव पड़ता है, क्यों, क्योंकि एक phenomena होता है, जिसको हम बोलते हैं, bio magnification, इसके अंदर क्या होता है, कि जो भी ये जो कीट नाशक या insecticide, pesticide, जो भी हमने crop में डाले हैं, अगर वो हमारे शरीर में जाएंगे, तो हमारे शरीर में इनकी concentration, इनकी सांदरता बढ़ जाएगी, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते है, bio magnification, जैव आवर्धन, हम oil binders को, म्रिदा को बांधने के लिए, हम कौन से पौधों का इस्तमाल करते हैं, यह होता है, teridophytes, टीक है, teridophytes ऐसे होते हैं, जो की पौधे को, यानि म्रिदा को, sorry, बांधने का काम करते हैं, next करते हैं, इन में तह सबसे पुराना जिवित, पौधे की प्रजाती कौन सी है जिसके हम जो leaves हैं पतियों का इस्तमाल करते हैं फून में अगर कोई कमी है या यादाश में अगर कोई कमी है उसका इलाज करने के लिए तो हम लोग यूज करते हैं गिंक गो ठीक है जिंको इस पौधे का नाम है इसकी जो leaves होती है fan shape की होती है हम इन पतियों का इस्तमाल करते which of the following is absent in prokaryotic cells जो prokaryotic कोशिका होती है यानि पुराने जो cells होते है इन में से क्या चीज absent रहती है जो पुराने cells है उसमें जिल्ली कहीं नहीं मिलेगी किसी भी चीज के चारो तरफ membranes नहीं मिलेगी तो nuclear membrane जो कोशिका है जिल्ली होती है ये बिलकुल absent होती है कौन सी फंगस है fermentation यानि किनवन तकनीक में हम यूज करते हैं इन में से कौन सी फंगस तो वो है आपकी saccharomyces saccharomyces जो है हम यूज करते हैं आपकी fermentation technology में घ्यान से इसको पढ़ लिजेगा red algae जो लाल शेवाल होती है उनका common name क्या है तो उसका नाम होता है road of IK mitochondria के बारे में कौन सी statement बिलकुल गलत है सबसे पहला ATP को बनाने वाली जो reactions हैं वो सभी mitochondria के अंदर ही होती है कहां होती है मैं आपको बता दो mitochondria में दो membranes होती है दो जिल्ली होती है बाहर वाली काफी porous होती है और अंदर वाली यानि बाहर वाली में छोटे छोटे छेद होंगे अंदर वाली folded होती है यह है mitochondria का structure तो बाहर वाली layer होती है porous जिसमें छोटे छोटे छेद होती है अंदर वाली folded है तो यहां पर होती है तो पहली स्टेट्मेंट बिल्कुल ठीक है दूसरा हमारा शरीर वो जो ATP बनाने में जो energy हमने श्चोर की है उसको यूज करती है ये भी बिल्कुल ठीक है mitochondria में दो जिलियां होती है ये भी बिल्कुल सही है mitochondria उनका खुद का प्रोटीन नहीं बना सकते बिल्कुल गलत DNA और प्लास्टिड यह दो चीज़े ऐसी होती है जिनके पास इनका खुद का डिन ने और खुद का प्रोटीन होता है यह स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है एक कौनसा ऐसा कीड़ा है जो लकडी में छेद कर देता है आपके पास जो आप्षिन्स है वो है पटेला, उमेक्स, टेरेडो और चिटोन तो इन में से जो करेक्ट आंसर है वो है टेरेडो टेरेडो एक ऐसा कीड़ा है जो लकडी में छेद कर सकता है इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो रख्थ चाप यानि ब्लड प्रेशर को नापने के काम आता है वो है Sphigmanometer ये बहुत important है मैं कहीं बार बता भी चुकी हूं Sphigmanometer ब्लड प्रेशर को नापने के काम आता है which of the following is not iron rich, इस में से किस चीज में ज्यादा आइरन नहीं होता पीज, देखो पीज, रेड, मीट, स्पीनेच और लेमन लेमन के अंदर आइरन नहीं होता नीम्बू, सिट्रिक एसिड होता है उसके अंदर मेल नहीं विच अफ दे फोलोईंग अबाउट फाइलम बताओ कौन सी स्टेट्मेंट ठीक है यह नौन वेस्कुलर पौडे होता है अ켜पौन बेस्कुलर मतलब जिन में पानी और खाने को ट्रांसपॉर्ट करने के लिए आपके पास ना जाइलम है, ना फ्लियूम है तो पहले चीझ तो यह बिल्कुल गलत है यह vascular पौदे होते हैं तो यह बिल्कुल correct गलत हो गया the seeds of angiosperms are naked जो angiosperms के बीज हैं वो naked हैं यानि उनमें कोई परत नहीं होती these make up the majority of all plants on the earth यह बिल्कुल ठीक है earth पे सबसे ज़्यादा majority में यही पौदे मिलते हैं the seeds develop inside the plant organs and form fruits जो बीज हैं पौदो वो fruit के अंदर फलो के अंदर मिलेंगे यह बिल्कुल ठीक है तो c and d are correct next which of the following is an example of tidophytes इन में से कौन सा tidophyte का एक example है तो tidophyte का जो example है वो है आपका salvenia tidophyte जो वो होते हैं आपके पौदे उनका एक example है salvenia किस trophic level में maximum energy देखो जिस जो trophic level जो पोशी स्थर जितना नीचे उसमें उतनी ही जादा मात्रा में उर्जा होती है तो सबसे कम trophic level 1 है यहाँ पे तो 1 में सबसे जादा energy होगी नेमज जीनस ओ वाइडली distributed floating aquatic plant इन में से एक ऐसे प्रजाती का नाम बताओ जो तैरने वाला पोधा है जो अब तक सबसे छोटा एक बीज पत्री पादप है यानि सबसे छोटा पोधा है और जिसमें बीज में दो आवरन होते हैं एक इधर और एक इधर तो एक ही आवरन में खाना पाया जाता है लेकिन सबसे जादा प्रोटीन मिलता है वो है आपका वोल्फिय और वोल्फिय तो नाम ही नाम से जाना जाता है aquatic plant floating aquatic plant इन में से वो कौन सब फिनोमिना है जिसमें एक और्गेनिजम एक जीव बायो कैमिकल बनाता है जो की दूसरे जीव की ग्रोथ उसका विकास उसमें कैसे उसका development होगा उसका survival कैसे होगा वो प्रजनन कैसे करेगा वो chemical दूसरे जीव का यह सब कुछ decide करता है तो यह होता है आपका ऐलीलोपैथी ऐलीलोपैथी में एक जीव द्वारा बनाया गया chemical दूसरे जीव द्वारा करने वाली सारे काम को कंट्रोल करता है what are known as enzymes enzymes कौन से होता है जो biological catalyst है जो जैविक उत्प्रे रख है उन्ही को आप क्या कहते हैं enzymes बोलते है cell nucleus was discovered by cell का जो nucleus है जो केंदरक है वो किसने discover किया था वो किया था आपका Robert Brown ने रोबर्ट ब्राउन ने रोबर्ट हुक ने cell के discovery की थी 1665 में और रोबर्ट ब्राउन ने नूकलियस के discovery की phytoplankton's are phytoplankton's क्या होते हैं देखो सुनो जैसे हम खादे शंकला पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले पौदे आते हैं राइट जब पानी वाली खादे शंकला आए पढ़ते हैं aquatic food chain पढ़ते हैं तो सबसे पहले आते हैं जो microscopic plants चोटे-चोटे पौदे जो हमें दिखते भी नहीं है जिनको जो पानी में तैरते रहते हैं जैसे algae शेवाल यह इनको बोलते हैं phytoplankton's जो क्या होते हैं producer होते हैं producers खाना बनाते हैं in a pond ecosystem the first traffic level includes पानी pond आगिया मतलब जील है पानी है सबसे पहले लेवल किसका होगा phytoplankton अभी आपने पढ़ा तो phytoplankton यानि पादप लवक conservation of biological diversity and sustainable use of its components जो आपका जैविक विविदता है इसको बचा के रखना और साथ में इसके components इसके जो घटक हैं इनका यूज करना पाकि वो आगे तक चले यह एक treaty के अंदर decide हुआ है उस treaty का नाम क्या है उस treaty का नाम है नागोया प्रोटोकॉल याद रख लेना biological diversity जैविक विविदता से related प्रोटोकॉल है नागोया प्रोटोकॉल for how many vaccine preventable diseases are immunizations provided under universal immunization program our volume Tika Karan Karayakaram में आपको कितनी बिमारियों के against वैक्सेन प्रोटो करा जाती है बारा बारा बिमारियों के अगेंस्ट वैक्सेन प्रोटो कराई जाती है वाट इस दे ट्रेंड ऑफ बायलोजिकल वेल्ट ऑफ प्लानेट हमारे ग्रह की जैविक संपदा की प्रवर्ति क्या है अभी जैसे जैसे टाइम हो रहा है आगे बढ़ता जा रहा है प्रदूशन की वज़े से हमारी एक्टिविटीज की वज़े से डीफोरेस्टेशन की इसमें जैनवर आ रहे है यह भी खतम अनीवीज आ रहे है यह भी खतम तो सॉयल मिनरल विंड और रेंपॉल इसमें एक भी चीज लिविंग नहीं है तो यही करेक्ट आंसर होगा which substance is fortified with calcium, vitamin D and vitamin B12 ऐसा कौन सा substance है जिसमें calcium और vitamin D देखो यह दोनों होते हैं सबसे ज़्यादा मात्रा में milk में vitamin B12, vitamin B12 भी होगा तो अब आप देखो egg, soya milk, dark green leafy vegetables and cow's milk soya milk में सबसे ज़्यादा cow milk में भी होते हैं लेकिन उनसे ज़्यादा amount होता है soya milk में rodo 5K family जो brown algae होती है, भूरी शेवाल होती है उसकी कौन सी genus आप कह सकते हो, ऐसी है जिसमें जो branches है या जो पीछे वाला section है वो unicellular rhizoid के कारण खड़ा हुआ होता है एक कोशी किये मूला भासों के माध्यम से बिलकुल खड़ा हुआ होता है तो ये हो गया आपका polysiphonia, polysiphonia वो शेवाल होती है भूरे रंग की शेवाल के अंदर आती है जिसमें जो उसका पिछला भाग होता है जो branches होती है सीधी खड़ रहती है पर किसके माध्यम से राइजोइट के माध्यम से तो वो है आपका polysiphonia तो गाइस यह थे सभी biology के questions I know थोड़ा से जादा वीडियो मलब बहुत सारे questions है और कुछ questions ऐसे भी थे जो इतने डीप में आपके नहीं आएंगे बट वही है कि balance कही ना कहीं करने होता है questions तो आप देख रहे हो जैसे की chemistry बहुत इसी इसी के साथ मैं आपको अल्रीडी सब कुछ एक्स्प्लेइन कर चुकी हूँ complete अवे आप जन्रल अवेयनिस का बैच आप एंड्रोल कर सकते हो एप्लिकेशन को डाउनलोड करके साथ ही ऑफिसा बैच अगर आपको सभी सब्जेक्स को कवर करना है आप देख सकते हैं इतने सारे बाचेश अवेलेबल है साथ ही जो यूट्यूब पर प्लेलिस्ट में आए हैं उनको भी टाइमलीच चेक करते रहे हैं ताकि आपके कोई वीडियो बिस आफ ना हूँ आज के लिए इतना ही मिलेंगे अगली वीड आज के साथ अब तक के लिए हाव गुड़ डे और गुड़ बाए